हम 10a घटा तीन को पूरे polynomial यानी बहुपद 5a का वर्ग जमा 7a घटा एक के साथ गुणा कर रहे हैं। तो ऐसा करने के लिए हम बस वितरण गुण का उपयोग कर सकते हैं। हम इस पूरे polynomial यानी बहुपद को इस पूरे ट्राइनोमियल यानी त्रिपद को आपस में गुणा करने के लिए वितरित कर सकते हैं। इससे हमें पांच ए का वर्ग जमा सात ए घटा एक गुणा दस ए मिल सकता है और फिर पांच ए का वर्ग जमा सात ए घटा एक गुणा ऋणात्मक तीन मिल सकता है। चलिए मैं इसे लिख देता हूं। दस ए गुणा पांच ए का वर्ग जमा सात ए घटा एक। यहां पे ये इस तरह से होगा और फिर हमें ऋणात्मक तीन गुणा पांच ए का वर्ग जमा सात ए घटा एक मिल सकता है और यहां ये वितरण इस तरह से होगा और फिर हम इसे आसान बना सकते हैं। दस ए गुणा पांच ए का वर्ग दस गुणा पांच पचास के बराबर होता है। ए गुणा ए का वर्ग ए की घात तीन के बराबर होता है। दस गुणा सात सत्तर के बराबर होता है। ए गुणा ए ए के वर्ग के बराबर होता है। दस ए गुणा ऋणात्मक ए ऋणात्मक दस ए के बराबर होता है। फिर हम इस ऋणात्मक तीन को इन सब के साथ गुणा करने के लिए वितरित कर सकते हैं। ऋणात्मक तीन गुणा पांच ए का वर्ग ऋणात्मक पंद्रह ए के बराबर होता है। ऋणात्मक तीन गुणा सात ए ऋणात्मक इक्कीस के बराबर होता है। ऋणात्मक तीन गुणा ऋणात्मक एक धनात्मक तीन होता है। और अब हम समान पदों को जोड़ने की कोशिश कर सकते हैं। यहाँ पर ये एकमात्र ए की घात तीन वाला पद है। इसे पचास ए की घात तीन लिखेंगे। अब हमारे पास ए के वर्ग के दो पद हैं। हमारे पास सत्तर ए का वर्ग घटा पंद्रह या ऋणात्मक पंद्रह ए का वर्ग है, तो हम इन दो पदों को जोड़ सकते हैं। किसी मान का सत्तर घटा किसी मान का पंद्रह, ऐसा करने में इस मान का पचपन शेष रहता है। तो ये हो गया पचपन ए का वर्ग। और फिर हमारे पास दो ए पद भी हैं। हमारे पास ये ऋणात्मक दस ए है और फिर ये ऋणात्मक इक्कीस ए है। तो इस तरह अगर हम ऋणात्मक दस घटा इक्कीस करते हैं तो ये ऋणात्मक इकतीस के बराबर होता है, जो कि ऋणात्मक इकतीस ए होता है। और फिर अंत में हमारे पास बस एक अचर पद रह जाता है। हमारे पास धनात्मक तीन है, जो कि जमा तीन होता है, और हमारा काम पूरा हुआ।